सब्सक्राइब कीजिए परितोस टेकनिकल चैनल को और बेल आइकन के तबाइए लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब कि दोस्तो वीवो ने आज लॉंच कर दिया है अपना वीवो का वीवो नाइन प्रो जी यां तो डालेंगे नजर इसके फुल इस स्पेसिफिकैशन पर और डालेंगे कि दोस्तों यहां पर वीवो ने क्या प्राइज रखा है कुकि कर लॉंच चुने वाला है Realme का Realme 2 Pro जो कि सभी डिवाइस को टकर दे सकता है लेकिन उसके पहले ही एक दिन पहले वीवो ने आज अपना वीवो 9 Pro लॉंच कर दिया है तो डालते हैं इसके फुल स्पेसिफिकेशन पर और डिटेल्स पर जी हां नमस्कार दोस्तों मैं न नोटिफिकेसन जल्दी मिल जाएं दोस्तों मैं यहां पर बहुत सारे चीज़ करने वाला हूं अपने इस चैनल के उपर में बहुत सारे आपको अनबॉपपशिंग देखने को मिलेंगे और दोस्तों बहुत सारा गीवव्य आने वाला है तो प्लीज मेरे चैनल को अभी आ 3-inch का notch display देखने को मिलता है with HFD plus 90% screen to body ratio और OS की बात करें तो यहां पर आपको 8.1 Oreo out of the box देखने को मिलेगा जो कि आने वाले टाइम में यहां पर Android Pie का update आपको मिल जाएगा दोस्तों यहां पर Vivo का FunTouch OS 4.0 भी आपको देखने को मिलता है और दोस्तों चिपसेट के बात करें तो दोस्तों यहां पर आपको Qualcomm Snapdragon का 660 चिपसेट देखने को मिलता है विप Adrio 512 GPU के साथ में दोस्तों अगर मेमोरी के बात करें तो यह एक ही वरियंट में लॉंच हुआ है 6GB और 14GB जिसको आप Micro SD काड की मदद से 256GB तक मेमेरी को इंक्रीज कर सकते हैं दोस्तों यहां पर आपको ट्रिपल काट का स्लोट देखने को मिलता है जहां पर आप दो सीम और दोस्तों यहां पर आपको जो सेल्फी मिलता है वो दो मोड में मिलता है एक मिलता है आर्टिफिसियल सेल्फी लाइटनिंग और एक मिलता है आर्टिफिसियल फेस ब्यूटी दोस्तों यहां पर आपको फेस ब्यूटी मोड का भी सपोर्ट मिलेगा सेल्फी में दोस्तों अ 3260 mh बैटरी बहुत ही जादे कम है जिस हिसाब से आज हम लोग अपना डेली यूजेच करते हैं मुवाइल को दोस्तों अगर यहां बात करें कि इसकी क्या प्राइज रखी गई है तो दोस्तों 6GB, 64GB की जो प्राइज रखी गई है दोस्तों 17,990 रुपे यहां पर इसकी प्राइज रखे गई है जो मेरे को लगता है कि इसकी जो प्राइज है कम से कम भी 14 से 15,000 होना चीए था क्योंकि दोस्तों कल जो लॉंच होने वाला है यहां पर Realme 2 Pro दोस्तों अगर 8GB वेरियंट वहां पर आपको 19 से 20,000 में देखने को मिल गया क्योंकि दोस्तों वहां पर भी आपको Snapdragon 660 का चिपसेट यूच किया गया है Realme 2 Pro में दोस्तों बात करते हैं कि यहां Vivo V9 में हमें क्या-क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं तो दोस्तों यहां पर आपको Face Unlock देखने को मिलेगा और दोस्तों यहां पर आपको Rear Facing Fingerprint Sensor भी देखने को मिलेगा Vivo V9 Pro में दोस्तों यहां पर आपको Power Adapter जो दिया गया है वह 5-Volt, 2-Ampere और 10-Watt का आपको यहां पर Power Adapter देखने को मिलता है दोस्तों यहाँ पर आपको gaming mode भी दिया गया है अगर आप game खेलना चाहते हैं तो आप इसको gaming mode पर रख सकते हैं ताकि आपको disturbance नहीं हो दोस्तों यहाँ पर आपको 4G voltage support देखने को मिलता है with Wi-Fi Bluetooth 5.0 यहाँ पर आपको GPS और USB OTG का support भी आपको देखने को मिलता है में यह device launch होने वाला है दोस्तों अब मैं आपको बताता हूँ कि यह device आपको लेना चाहिए कि ने लेना चाहिए दोस्तों कल launch होने वाला है Realme 2 Pro तो दोस्तों हो सकता है कि वह एक killer device हो क्योंकि वह दोस्तों 10 से 20,000 के अंदर में आपको 3-4 variant देखने को मिलेंगे और एक 8GB वाला variant भी आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा तो मेरे ख्याल से Vivo V9 Pro जो की 17,990 रुपय में launch हुआ है 6GB, 64GB तो मेरे ख्याल से आपको थोरा सा वेट करना चाहिए और दोस्तों यह Amazon के उपर में launch होने वाला जी है Amazon इंडिया के उपर में यह launch होने वाला है लेकिन यहाँ पर अभी dates confirm नहीं है कि यह कितने तारिक से आपको वहाँ पर मिलेगा तो मेरी राए विचार यही थी दोस्तों यहाँ पर अगर 14-15,000 रुपय इसकी price रखी जाती Vivo V9 Pro की तो मेरे क्याल से एक killer device हो सकता था और हो सकता था कि Realme 2 Pro को भी यह challenge करता लेकिन दोस्तों 18,000 यहाँ पर बहुत aggressive price रखा गया है तो देखते हैं कि Vivo V9 Pro का क्या होने वाला है और मेरी राए यही है कि आप थोड़ा सा रुख जाए और वेट करें तो बस दोस्तों वीडियो में इतना ही ऐसा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और दोस्तों अच्छा लगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्स्क्राइब कर दीजे और लाइक कर दीजे और दोस्तों बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन टैमिल ही मिल जाए जी हां मैं परितों सनी सैनिंग ओफ